लोकेश जी वृंदावन से। राधा वल्लभ श्री हरिवंश महाराज जी। गुरुदेव, मेरी बुद्धि बहुत चलती है, व्यर्थ का नाना प्रकार का चिंतन भगवत मार्ग में गुरु ईश साधन के संबंध में कराती रहती है, कृपया करके इसका चलना बंद कराएं।
अगर बुद्धि बहुत चलती है तो नाम में चलाओ ना, सही रास्ते में चलाओ तो यात्रा तय हो जाए। इधर उधर भागो तो फिर व्यर्थ में शक्ति नष्ट होगी और भूल भुलैया के मार्गों से यात्रा थोड़ी होती है। हमको सिर्फ भगवान की लीला चरित्र, नाम और अपने कर्तव्य पर बुद्धि लगानी चाहिए। हम दूसरों का चिंतन करें निगेटिव या पॉजिटिव, उससे हमारी यात्रा थोड़ी होगी। यात्रा तो हमें अपने चिंतन से होगी कि हम अपने कर्तव्य का पालन ठीक से कर रहे हैं कि नहीं, हमारा प्रभु का चिंतन ठीक से चल रहा है कि नहीं, हमारे इष्ट के क्या गुण हैं, हमारे इष्ट की क्या महिमा है। हम बुद्धि को उस दिशा में लगाएं। व्यर्थ में पावर क्यों नष्ट कर रहे हैं, व्यर्थ में हम चिंतन क्यों कर रहे हैं, ये हम रोकना पड़ेगा। स्वतः थोड़ी हो रही है, आप सपोर्ट कर रहे हो तभी चिंतन हो रहा है। नहीं, आपका देखो, आप जो मांस का चिंतन करते हो क्या कभी, आप शराब का चिंतन करते हो क्या कभी? क्योंकि आपने अंदर से मान लिया है कि ये मेरा विषय नहीं है, समझो। ऐसे ही व्यभिचार को मान लीजिए, ऐसे ही पर दोष दर्शन को मान लीजिए, ऐसे ही पर चिंतन को मान लीजिए। पर हम कुछ चीजें तो ये हमें नहीं करना है, नहीं खाना है, पर कुछ चीजें उसी कोटि के हैं जिनमें हम सुख बुद्धि स्वीकार किए हैं, जैसे दूसरे के दोष देखना, दूसरे की निंदा करना, पर व्यभिचार आदि की वृत्ति रखना, ये वैसे नरक प्रदान करने वाले हैं, सारे सुकृतों को नष्ट करने वाले हैं। पर हम ऐसा देखते हैं क्या? पर निंदा करना, पर दोष दर्शन करना, पर चर्चा श्रवण करना, ये सब भक्ति में बहुत बाधक है। तो बुद्धि को जो बहुत चलती हो तो बड़ी कृपा है, तो उसको चलाओ, प्रभु की तरफ चलाओ, अच्छे मार्ग की तरफ चलाओ, तो हमारी यात्रा हो जाए। अब गलत मार्ग की तरफ दौड़ाओगे तो अच्छी बात थोड़ी है, है कि नहीं? अच्छा, सब भगवान के द्वारा ही चलाए जा रहे हैं। अब कोई रजोगुणी है, कोई तमोगुणी है, कोई सतोगुणी, तुम ठेकेदार हो पूरी सृष्टि के। तुम अपने ठेका लो, अपनी बुद्धि सुधारो, अपना सतमार्ग करो। तुम सब सुधार थोड़ी सकते हो सबको। तो दूसरे के दोषों का चिंतन करके अपने को गंदा करोगे, वो नीच है, वो छलिया है, वो कपटी, तो तुम क्या हो? तुम यही गंदी बातें देखकर तुम भी गंदे हो रहे हो। नहीं, सब में भगवान है, जिसको भगवान जैसा चाह रहे हैं वैसा चला रहे हैं। हमको कैसा चलना है ये हमको देखना है। जैसा आपको चलना है वैसा आप नहीं चल पा रहे हैं, तो आप अपनी कमी को सुधारिए। तेरे भावे जो करे भलो बुरो संसार, नारायण तू बैठ के अपनो भवन बुहार। अपनी बुरा जो देखन मैं चला, बुरा न मिलिया कोई। जो दिल खोजूं अपना तो हमसे बुरा ना होए। हमारा चश्मा यदि हरा लगा है तो मुझे लाल नहीं दिखाई देगा।
हमारा चश्मा यदि लाल लगा है तो मुझे हरा नहीं दिखाई देगा। बोले सृष्टि कैसी, जैसी तुम्हारी दृष्टि। जाकी रही भावना जैसी, प्रभु मूर्ति देखी तिन तैसी। हमारी दृष्टि ठीक होनी चाहिए। अब आप चिंतन करें, मान लो किसी संत का, गुरुदेव का, तो उनकी क्या स्थिति आप क्या जान पाओगे? आप क्या देखोगे? देखने लायक आपके पास यंत्र ही नहीं। जैसे कबाड़ तौलने वाले तराजू से सोना चांदी नहीं तोला जाता, हीरा जवाहरात सोना चांदी इनके तराजू अलग होते हैं। ऐसे ही संत महात्मा और भगवान का चिंतन करने वाली बुद्धि अलग होती है। अब काम क्रोध लोभ मोह मद मत्सर इनमें भी घूमने वाली बुद्धि से तुम संतों को तौल सको तो ऐसे कबाड़ को हीरा, जैसे कबाड़ के तराजू में हीरा थोड़ी तोला जाता है। तो पहले बुद्धि को शुद्ध करो, और जब शुद्ध बुद्धि करोगे तो संत में भगवंत की बात क्या, चराचर जगत में भगवान दिखाई देंगे। विद्या विनय संपन्ने ब्राह्मणे गौ हस्तनी स्वनीच सुपाके चा पंडिता सम दर्शिना। नीच से नीच में भी भगवान दिखाई देंगे, सब में मेरा, क्योंकि हमारी बुद्धि राममय तो सारा जगत राममय, हमारी बुद्धि श्याममय तो सारा जगत श्याममय, हमारी बुद्धि काम में तो सारा जगत काम में। हमारी बुद्धि कैसी, तो बुद्धि अपनी शुद्ध करनी बच्चा। तो नाम जप करो, शास्त्रों का स्वाध्याय करो, सत्संग सुनो। जब बुद्धि किसी के विषय में सोचने लगे तो ये सोच को डांटो कि इसमें श्री भगवान ये तो क्यों नहीं सोच रहे, श्री भगवान अंदर बैठे, हमको उनसे मतलब है, बाहरी करण के प्रभाव से नहीं। करण का अलग अलग प्रभाव, अलग अलग खोपड़ी, उसका अलग अलग प्रभाव है, अलग अलग स्वभाव है। हमको सब में बैठे हुए पावर भगवान को देखना है, तभी हमारी भक्ति बनेगी। स्वभाव में तो अलग अलग स्वभाव के, तुम्हारी क्या ताकत, भगवान अवतरित हुए तो सबको नहीं सुधारा, नहीं भगवान भी अवतरित हुए तो देखो भगवान के विरोधी रहे कि नहीं, उस समय भी रहे, नहीं सुधरे वो, दुर्योधन को सुधारने रहे ना। समझ में आ रहा? कह रहा सूजी अग्रे न के सवा, बिना युद्ध के सुई की नोक भर नहीं दूंगा। 5 गांव की बात क्या कह रहे हो, और किनसे बात कर रहा है? अखिल कोटि ब्रह्मांड नायक भगवान से बात कर रहा है। हाँ, जानामि धर्मम नच में प्रवृत्ति, कह रहे हो 5 गांव दे दो, सुई की नोक भर नहीं देंगे। किनसे बात कर रहा है? भगवान। भगवान भी सुधारना चाहते तो सुधारना नहीं चाहता। इसलिए भगवान की माया है, हम किसी को सुधार नहीं सकते। यदि आप अपना सुधार ना करना चाहें तो कोई आपको सुधार नहीं कर सकता। तो हमें अपना सुधार करना है, सबको भगवत भाव से मानकर जैसे भगवान चला रहे वैसे चले। हाँ, आप कोई पूछे कि मेरा सुधार कैसे होगा, तो जो हमने संतों से सुना है, जो शास्त्रों में पढ़ा है, जो जीवन में अनुभव किया है, वो बता देते। स्वीकार कर लो तो तुम्हारा मंगल हो जाएगा, न स्वीकार करो तो हमें बुरा भी नहीं लगेगा, हम आपकी निंदा भी नहीं करेंगे। भगवान जैसे आपको चला रहे आप चलिए, समझ पर ऐसे परमार्थ में चला जाता है।